नमस्कार, आप देख रहे हैं ASTRO SEACH TV आज हम बात करेंगे जनम कुनली की तीसरी राशी मिथुन के बारे में और जानेंगे क्या है उसकी विशेष्टा है लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कीजिए और बेल का पटन दबाएं आईए जानते हैं मिथुन राशी के जातकों की विशेष्टा है मिथुन राशी द्वी सभाव वाली राशी है इस राशी के जातक बुद्धी जीवी और स्वतंत्र होते हैं साथ ही ये लोग प्यारे और बहुमुकी प्रदिवा के धनी होते हैं मिथुन राशी के जातक प्रेम संबंदों में कोई भी चुनौती सुईकार करने के लिए तयार हो जाते हैं और कुछ रहसे में ही कारे करते हैं ये एक शन में क्रोधित हो जाते हैं और दूसरे ये शन में शान्त हो जाते हैं मितन राशी के लोगों के द्वी सभाव की वज़ा से इने समझना थोड़ा मुश्किल होता है समाज में इन लोगों को बहुत पसंद किया जाता है क्योंकि ये जानते हैं कि लोगों को कैसे खुश रखा जाता है मितन राशी के जातक रोमैंटिक किस्म के व्यक्ति होते हैं मितन राशी का स्वामी बुद्ध ग्रह होता है बुद्ध परिवर्तन और संचार का कारक है इसलिए मितन राशी के लोगों की भाषा शैली अच्छी होती है और वे विशम परिस्टिती का सामना करने के लिए त्यार रहते हैं इस राशी के लोग आदरशवादी और हस्मुक होते हैं साथ ही अपनी इच्छा वर रूची मित्रों के साथ साज़ा करते हैं मित्न राशी के जातकों की भाषा और बोली बहुत अच्छी होती है यह लोग चतुर होते हैं और अपने विचारों से दूसरों को प्रेरियत करते हैं यह लोग कारे स्थल पर बड़ी ही कुशलता के साथ अपने कारेयों को पूरा करते हैं मितुन राशी के जादक मीडिया और कलात्मक शेत्रों में बहुत अच्छा प्रदर्शन करते हैं दमा और अनीमे जैसे रोग आपकी समस्याओं का कारण बन सकते हैं साथ ही तंत्रिका तंत्र और श्वास से संबंदित खास कर सुनने के समस्या आप पर प्रभावी हो सकती है श्वास संबंदी समस्या और कई तरह की गवराहट की समस्या आपको आमतोर पर दिक्कत दे सकती है आईए जाने कैसा होता है मितुन राशी के जातकों का स्वभाव वह उनका व्यक्तित्व मितुन लगने के प्रभाव शेत्र में आने के कारण आप बहुत ही लुभावने, आकर्शक और मिदुभाशी होते हैं साथ ही आपके शारीरिक और मानसक तौर पर काफी मजबूत प्रगति के होने के संभावना बनी रहती है आपका व्यक्तित्व ऐसा होता है कि आप अपनी आयू से छोटे प्रतीत होते हैं आप में कुछ नया करने के प्रवती पाई जाती है आप किसी एक विचार पर स्थिर नहीं रह पाते और जल्दी ही अपने कामों से उप जाते हैं यही कारण है कि आप लंबे जमें तक किसी भी मसले पर ध्यान केंद्रित नहीं कर पाते आप लोगों में अपने फाइदे के लिए दूसरों को इस्तेमाल करने के प्रवती भी पाई जाती है चुकि आपका मन लगतार बदलता रहता है इसलिए आप पर भरोसा करना खतरनाक होता है आपकी राशी के लोग बौधिक बातों को अधिक महत्व देते हैं आपके लिए संचार का काफी महत्व होता है इसलिए आप ज्यान को जमा करने की पूंजी नहीं मानते सभी सौर राशियों में मिथुन राशी बहुत बहुमुखी प्रतिभा वाली राशी मानी जाती है आप जब किसी एक मुद्य पर निर्ना लेते हैं तो अगले ही शन उसे बदल देते हैं आपके लगन के लोग खुले विचार और अधिक जिग्यासु प्रवती के होते हैं आपने शायद ही कभी किसी लक्षे पर गहराई से सोचा हो और हर प्रकार के शड़यंत्रों से आप दूर रहते हैं साथ ही आप स्वयम पर नियंत्रन नहीं रख पाते मिथुन राशी का शारीरिक रंगरूप कैसा होता है आईए जानते हैं मिथुन लगन के लोग चमकदार आखे और अपनी बातों से लुभाने वाले होते हैं आप लोग दुबले कत काठी के औसत लंबी उचाई वाले होते हैं आप कई बार मॉडल्स की तरह अकरशक नजर आते हैं गोरे रंग, छोटी थुड़ी, सुन्दर चहरे और गुंगराले बाल से आपका व्यक्तित्व काफी लुभावना लगता है आपका ललाट चोड़ा होता है और आखे भी सुन्दर दिखाई देती हैं लेकिन अकरशक व्यक्तित्व होने के बावजूद आपको रोक और स्वास्ति समस्याओं का सामना करना पड़ता है